आज केल जितना भी जॉब आता है सरकारी जॉब हो या फिर प्राइबिट में जॉब हो तो वहां डाटा इंटरी के लिए टाइपिंग कमांग किया जाता है जैसे एससी हो गया या किसी प्रकार के सरकारी जॉब आता है तो उसमें भी टाइपिंग कमांग किया जाता है जाहिंद मैं सुझीत आपके अपने यूटुब चैनल केंपीटर वाला में आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे टाइपिंग के वारे में टाइपिंग होता क्या है टाइपिंग का हम लोग उप्यों क्यों करते हैं यह पांच यह का जिसमें हम लोग इंग्लिश टाइपिंग को अच्छा से देख लेंगे सब पहले देखिए टाइपिंग टाइपिंग शिंदी में काते हैं टंकन क्या काते हैं या मोबाईल में हम लोग की बट के जर Cart ये जो collapse को लिखते हैं उस सी को lebih जाता है टाइपिंग या किसी सब्द को लिखते है या किसी वर्ड को लिखते है उसी को टाइपिंग कहा जाता हूँ ऐसा दे कि टाइपिंग तो तीन प्रकार का होता है पहले टाइपिंग को मापा किया जाता है डबलू पी एम में वर्ड पर मिनट तो इसी के हिसाब से आप का इंगलिज में 40 का स्पीड होना चाहिए मतलब एक मिनट में आप 40 वर्ड लिख सकते हैं इतना स्पीड होना चाहिए टाइपिंग को कितने भागों में बटा गया है तीन भागों में पहला हो गया कीबोड टाइपिंग दूसरा हो गया वाइश टाइपिंग और तीसरा हो ग करता रहता है उसी को टच टाइपिंग कहा जाता है और टच टाइपिंग के जरिए ही कहीं पर जौब लगता है और देखे जितना भी फॉंट है हिंदी के लिए अलग इंग्लिस के लिए तो सब का टाइप करने के लिए अपना अपना फॉंट होता है तो फॉंट का उपयोग करके और उंगली के माध्यम से आप कर सकते हैं और यदि आप typing को स्पीट करना चाहते हैं तो देखें का स्पीट करने के लिए बीविण प्रकार के जो कहानी होता है गेम होता है जैसे टाइपिंग मास्टर गेम है और website पे भी वी गेम्स आता है तो गेम के जरीया आपपिंग का स्पीड करते हैं और टाइपिंग को करने के लिए रोजाना कम से कम एक घंटा है जो आपको प्रैक्टिस करना होगा कम से कम तो रोजाना एक घंटा वस तीन महीना तक आप कीजिए वैसे टाइपिंग कोर्स का भी तीन महीना का होता है तो तीन महीना तक आप कीजिए आपका टाइपिंग बहुत ही फास्ट हो जाएगा और आपका हाथ कोई नहीं पकर सकता है टाइपिंग में सिर्फ आप कोर्स करते हैं तो आपको उसके साथ एक certificate भी दिया जाता है जो बैलिड रहता है तथा आपके पास यदि टाइपिंग का नौलेज है तो आप खुद अपना रोजगार जैसे साइबर कैप ऑनलाइन का जो होता है सेंटर उसको आप खोल के और अच्छा खासा वहां पर टाइपिंग के माध्यम से आप कमा सकते हैं और विभिन प्रकार के जैसे यह है कीबोर्ड और यह जो कीबोर्ड है इसमें यह बिचला वाला है इसको कहा जाता है होम की हो गया और यह है जो इसको कहा जाता है बटन की तो इसको होम की कहा जाता है इसको टॉप की और इसको बटन की अब यह अंगली हो गया ठीक तो अंगली में सेट करना होता है किस उंगले में क्या रखना तो ये कंगुडिया जो है इसमें है जो क्या रखना एर इसमें और इसमें डी है इसको रखने के लिए और देखिए यह है तो इसका जो है कि सबस्क्राइब को शाções मैं यह कंगुरिया वाला है मिक्ति वी रखते हैं यह रखते है以及 मं 회 एक और यहाँ। जो से आप देखे इसमें जो है इसमें यह लिए समें ओर एसका अप करते तो मन में आप को बोलना ही परेगा बोलियेगा तो इसके माध्यम से आपका माध्यम से अंगली में सेट होता जाएगा तो यह इसमें हो गया A, S, D, F और इसमें हो गया J, K, L और उसके बाद यह कॉलून अब यह जो दोनों है यह वटन है जो स्पेस पे किस पे हैं स्पेस पे अगर स्पेस देना है तो यह स्पेस बटन का उप्योग कीजिए यह सबसे बाड़ा की यह होता है अब देखिए हों की के माध्यम से हम लोग कुछ पहले तो इसको आपको प्रैक्टिक्स 40-50 वार करना होगा ऐस्टी एफ ऐसे बोलना भी है और ताइप भी करना जैसे जे-के-ल कलून एएस उसके बाद यहां पर डी ऐप और इसमें इसमें चीज यह बड़ा है फिंगर इसमें दोनों चीज है एफ भी है और ऑर सॉर्ट करने के बाद पिर इसका निस्ची तस्तार पिक करना इस पर और यह ज्य कह है कि है यहां पर होगया और हच चो गया जहरए यह दोनों में ये ताब दक है यह जो हम इसका मतलब उसी एसका इसका हों कि का जो में पर है उस पर आ जाना है आप इसमें देखिए पहले आपको प्रैक्टिस करना होगा A S D F A S D F A S D F H A S D F H इस परकार से कर लेना फिर इसमें इस से तो कलून हो गया क्या हो गया इसमें कलून हो हो गया हो गया हो गया और अब्रोष्य हों कई करना है और आपको जो वड़ देते हैं उसको आप लिखना होगा करीब 15 वर्ड देते हैं उसमें आप टाइप किजिए और टाइप करने के बाद आपका जो टाइपिंग है जो होम की पर प्रैक्टिक्स हो जाएगा तो आज पहला दिन आप लोग होम की का प्रैक्टिक्स कीजिएगा तो यह वर्ड है पहला है एड दूसरा है तीसरा है है चौता है उसका ऐॉल एई उसके बाद है लांस लाख के चल्डा का थो इस वीडियो में हम लोग देखे है कि कि किस प्रकार से अंगली को है जो होम की पे उसको एर्जेस्ट करेंगे और एर्जेस्ट करने के बाद टाइप करेंगे इसको आप प्रैक्टिक्स जरूर कीजिएगा या तो आप टाइपिंग मास्टर को डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप गूगल पे बहुत ऐसा वेफसाइट है जहां पे जाके आप इसका प्रैक्टिक्स कर सकते हैं और जो यह वर्ड दी है उसको अभी प्रैक्टिक्स जरूर कीजिएगा आज के लिए इतना फिर मिलते हैं अगले